हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Dr.K.S.Chougule और हमारे चैनल Doctor consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले vasculitis के बारे में। तो vasculitis क्या होता है, किस वजह से होता है, उसके लक्षण क्या होते हैं, उसको किस तरह से डायग्नोज करते हैं और उसकी ट्रीटमेंट क्या होती है, इन सब बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो vasculitis का मतलब होता है कि हमारे शरीर के अंदर जो खून की छोटी छोटी नलियाँ या फिर जो वेसल्स होती है उनके अंदर सूजन आ जाती है और उस सूजन आने की वजह से उन ब्लड वेसल्स की जो वॉल होती है उसमें बहुत सारे चेंजेस हो जाते हैं। तो इसी को बेसिकली vasculitis ऐसे कहते हैं। vasculitis की वजह से जो ब्लड वेसल्स है उनकी वॉल्स काफ़ी ज़्यादा थिक हो जाती है, उसकी वजह से जो ल्यूमेन होता है ब्लड वेसल्स का वो काफ़ी ज़्यादा नैरो हो जाता है, उसकी वजह से उसके अंदर से ठीक से ब्लड पास नहीं हो पाता। कुछ कुछ केसेस में ब्लड वेसल्स इसकी वजह से ब्लॉक भी हो जाती है, जिसकी वजह से जो खून वहाँ से नेक्स्ट जिस ऑर्गन को या जिस मसल को, टिश्यू को सप्लाई हो रहा है वो ब्लड सप्लाई भी रुक जाता है। इसकी वजह से उस ऑर्गन से या फिर टिश्यू से रिलेटेड भी काफ़ी ज़्यादा कंप्लेंट्स और सिम्टम्स आने लगते हैं। तो बेसिकली इसी को हम vasculitis ऐसे कहते हैं। तो इसके बाद हम बात करेंगे vasculitis किस वजह से होता है, vasculitis के जो कारण है उनके बारे में। सबसे पहली बात तो इन्फेक्शन की वजह से vasculitis हो सकता है। इन्फेक्शन के अंदर अगर हम बात करें तो स्पेसिफिकली हेपेटाइटिस सी और हेपेटाइटिस बी, इसकी वजह से vasculitis हो सकता है। इसके बाद अगर किसी पेशेंट को ब्लड कैंसर है तो उसके वजह से भी उस पेशेंट में vasculitis हो सकता है। इसके साथ साथ इम्यूनो सिस्टम के जो बीमारियां होती है, इम्यूनो सिस्टम की बीमारियों की वजह से भी उस पेशेंट में vasculitis हो सकता है। इन बीमारियों के अंदर जैसे हम बात करें तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो सकता है, या फिर लूपस की बीमारी हो सकती है, या फिर स्क्लेरोडर्मा भी हो सकता है। इस स्पेसिफिक सर्टन ड्रग्स को जो बॉडी रिएक्ट करती है उसकी वजह से भी बॉडी के अंदर vasculitis हो सकता है। कारण के बाद या फिर कॉजेस के बाद अब हम बात करेंगे सिम्टम्स के बारे में। तो vasculitis होने के बाद उस पेशेंट में क्या क्या सिम्टम्स आते हैं इसके बारे में अब हम बात करेंगे। सबसे पहली बात तो उस पेशेंट को बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होती है। थकावट के साथ साथ उस पेशेंट में बहुत ज़्यादा बुखार आता है। बुखार आने के बाद उस पेशेंट को जॉइंट्स के अंदर और मसल्स के अंदर बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है। पेशेंट का वजन कम हो जाता है। उसके बाद उस पेशेंट को पेट में दर्द होने लगता है। बॉडी के ऊपर यानी कि स्किन के ऊपर उस पेशेंट को रैशेस आने लगते हैं, डिस्कलरेशन हो जाता है। इसके बाद स्किन के ऊपर कुछ जगहों पर अल्सर्स भी बन जाते हैं। इसके साथ साथ उस पेशेंट को जॉइंट में पेन होना, जॉइंट के ऊपर स्वेलिंग आना, ये भी लक्षण हो सकता है। इसके बाद उस पेशेंट को मसल्स में और जॉइंट्स में काफ़ी ज़्यादा दर्द होना, वजन कम होना और सांस लेने में तकलीफ होना, ये भी लक्षण vasculitis की वजह से उस पेशेंट में हो सकते हैं। तो इन लक्षणों के बाद हम बात करेंगे कि vasculitis को किस तरह से डायग्नोस किया जा सकता है इसके बारे में। सबसे पहली बात तो vasculitis को डायग्नोस करने के लिए सबसे पहले हम ब्लड टेस्ट कर सकते हैं, जिसके अंदर की CRP एक बेसिक और इम्पोर्टेंट टेस्ट है। CRP का मतलब होता है सी रिएक्टिव प्रोटीन, जो कि हमें हमारे बॉडी के इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स बताता है, बॉडी के अंदर जो इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस है उनके बारे में बताता है। तो CRP test करना ही सबसे पहली बात होती है। इसके बाद जो नेक्स्ट टेस्ट होती है एंटी न्यूट्रोफिल साइटोप्लाज्मिक एंटीबॉडी।
जिसको कि शॉर्ट में ANCA ऐसे भी बोलते हैं। तो ये भी ब्लड टेस्ट vasculitis को डायग्नोस करने के लिए की जा सकती है। तो इन ब्लड टेस्ट के अलावा अगर हम बात करें तो फिर उस पेशेंट में एक्सरे कर सकते हैं। एक्सरे के साथ साथ उस पेशेंट में CT scan करना, MRI scan करना या फिर पेट स्कैन करना, ये भी टेस्ट किए जा सकते हैं। इसके बाद स्पेसिफिक डाई का इस्तेमाल करके ब्लड वेसल्स का स्पेसिफिक एक्सरे भी किया जा सकता है, जिसको कि हम एंजियोग्राफी ऐसे भी बोलते हैं। हार्ट की जिस तरह से हम एंजियोग्राफी करते हैं, ठीक उसी तरह से बॉडी के उस अफेक्टेड पार्ट की भी angiography with help of x-ray की जा सकती है डाई का इस्तेमाल करके, वो भी इस vasculitis के पेशेंट में कर सकते हैं। तो लास्टली जो ट्रीटमेंट या इसके बाद जो लास्टली डायग्नोस्टिक टेक्निक होती है वो होती है बायोप्सी। अफेक्टेड बॉडी पार्ट के अंदर से कुछ सेल्स लेकर के उनको लैब में टेस्टिंग के लिए भेजा जा सकता है, तो ये होती है बायोप्सी। तो इस तरह से स्पेसिफिक ब्लड टेस्ट, कुछ रेडियोलॉजिकल टेक्निक्स जैसे कि एक्सरे हुआ, MRI scan, CT scan और एंजियोग्राफी, ये सब कर सकते हैं। इसके साथ साथ बायोप्सी भी कर सकते हैं। तो इन सब ओवरऑल डायग्नोस्टिक टेस्ट को इस्तेमाल करके हम vasculitis को किसी भी पेशेंट में डायग्नोस कर सकते हैं। इसके बाद हम फाइनली बात करेंगे vasculitis के ट्रीटमेंट के बारे में। vasculitis की जो ट्रीटमेंट होती है वो मोस्टली तीन चीज़ों के ऊपर बेस्ड होती है। सबसे पहले तो होते हैं स्टेरॉइड्स, स्टेरॉइड्स के बाद होते हैं इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स, मतलब जो कि हमारी बॉडी की इम्यूनिटी को सप्रेस करने का काम करते हैं। और लास्टली होता है ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स, मतलब कि ब्लड उस पेशेंट को चढ़ाना या फिर ब्लड ट्रांसफ्यूज करना। इसके अंदर जो स्पेसिफिकली ड्रग्स इस्तेमाल किए जाते हैं वो डिपेंड करते हैं कि उस पेशेंट को कितनी ज़्यादा तकलीफ है, कितने ज़्यादा सिम्टम्स आ रहे हैं, उसकी क्रोनिसिटी क्या है, उनकी सीवियरिटी क्या है। इसके साथ साथ उस पेशेंट को कौन से टाइप का vasculitis है, इन सब चीज़ों के ऊपर ये डिपेंड करता है कि उस पेशेंट को कौन से ड्रग से ट्रीटमेंट दी जाएगी। जो ड्रग्स vasculitis के ट्रीटमेंट के लिए मोस्ट कॉमनली इस्तेमाल किए जाते हैं उनकी अगर हम बात करें तो हम उस पेशेंट को प्रेडनिसोलोन दे सकते हैं, इसके बाद मेथोट्रैक्सेट दे सकते हैं, इसके बाद एजाथायोप्रिन, रिटुक्सिमैब और माइकोफेनोलेट, ये कुछ ड्रग्स हैं जो मोस्टली इस तरह के vasculitis के पेशेंट में depending on the condition of the patient दिए जा सकते हैं। अगर किसी पेशेंट में ब्लड वेसल या फिर आर्टरी पूरी तरह से ब्लॉक हो चुकी है और उसकी वजह से उसके आने वाले नेक्स्ट ऑर्गन को या टिश्यूज़ को या फिर मसल्स को ठीक से ब्लड सप्लाई नहीं हो रहा है, तो उस कंडीशन में या फिर एन्यूरिज्म की कंडीशन में उस पेशेंट में सर्जरी करनी पड़ती है या फिर सर्जरी की जाती है। तो सबसे पहले तो उस पेशेंट को हम मेडिकली ट्रीटमेंट देते हैं, जो ओरली मेडिकेशन दिए जाते हैं उनके थ्रू ट्रीटमेंट दी जाती है। कुछ केसेस में IV injections भी दिए जा सकते हैं, या फिर उस पेशेंट की आर्टरी पूरी तरह से ब्लॉक है या फिर एन्यूरिज्म है तो फिर उस पेशेंट में सर्जरी की जाती है। तो इस तरह से मेडिसिनल, कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट, इसके साथ साथ सर्जिकल ट्रीटमेंट, दोनों के भी ऑप्शन इस तरह के vasculitis के पेशेंट में होते हैं। तो आज हमने शॉर्ट में इस वीडियो में बात की vasculitis के बारे में। vasculitis भी एक तरह का ऑटोइम्यून डिसऑर्डर ही है और इसके बारे में अगर आपके कुछ डाउट्स है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। Thanks for watching this video till then. Thank you very much.